गाइज, आप सभी को पता है रेलवे ग्रुप डी में, एनटीपीसी में, एएलपी टेक्नीशियन में, आरआरबीजेई में, आरपीएफ में कंकाल तंत्र वाले चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कंकाल तंत्र के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बताने वाला हूं, जो आपसे रेलवे ग्रुप डी में, एनटीपीसी में, एएलपी टेक्नीशियन, आरआरबीजेई में जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं वो सभी क्वेश्चन मैं आपको कॉन्सेप्ट के साथ में हल करवाने वाला हूँ। जैसे मैं कम्युनिटी पोस्ट में क्वेश्चन डालता हूं जिसके आंसर आप सभी स्टूडेंट देते हैं, तो वो सभी क्वेश्चनों को मैं कॉन्सेप्ट के साथ में यहाँ पर सिखाने वाला हूं। चलिए फिर आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। चैप्टर का नाम लिख लीजिए, कंकाल तंत्र। कंकाल तंत्र, Skeleton System, ठीक है भैया, ओके। तो ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर वन। देखिए भैया, इस चैप्टर का ये रहा पहला क्वेश्चन, और ये चैप्टर बहुत बड़ा होने वाला है, लगभग आठ से दस क्लास होगी। प्रत्येक क्लास में मैं आपको रेलवे ग्रुप डी में, एनटीपीसी में, एएलपी टेक्नीशियन में, आरआरबीजेई में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सभी क्वेश्चन अभी लेटेस्ट एग्जामों में वो सभी क्वेश्चन करवाने वाला हूं। जैसे कि आपकी स्क्रीन पर आपको क्वेश्चन नंबर वन दिखाई दे रहा है, जो आपसे आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया है बारह नौ दो हजार बाईस को। कब पूछा गया है? बारह नौ दो हजार बाईस को। अभी रेलवे की जो एग्जाम हुई थी ना ग्रुप डी की, उसमें पूछा गया है, लेटेस्ट क्वेश्चन है। इतना बड़ा क्वेश्चन है भैया, और इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। मैं क्वेश्चन पढ़ता हूं, उसके बाद में इसका कॉन्सेप्ट भी समझेंगे हम बहुत अच्छे से। आज के बाद में आपको रेखित पेशी, अरेखित पेशी और हृदय पेशी से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा अगर आप इस क्लास को पूरी देख लेते हैं तो, ये मैं आपसे वादा करता हूं। बट शर्त यह है, जो मैं आपको सिखाता हूं उस चीज को लिख लेना भैया, नोट्स बना लेना, एक एक चीज इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगर आप चाहते हो कि कंकाल तंत्र से हमारा एक भी क्वेश्चन नहीं छूटे, अगर आपके दिमाग में ये डाउट है कि हमें तो कंकाल तंत्र आता है, तो इन क्वेश्चनों का आंसर हमें बताइए भैया ऑप्शन में, भाई कमेंट बॉक्स में इन क्वेश्चनों का आंसर बता दीजिए, हम मान लेंगे कि आपको इन क्वेश्चनों का आंसर आता है। लेकिन मेरे कराने से पहले, क्योंकि लाइव क्लास तो है नहीं है ये, मैं रिकॉर्ड करके डालता हूं, तो मेरे क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले आपको आंसर में बताना है, कमेंट बॉक्स में बताना है इस क्वेश्चन का आंसर। मेरा कहने का मतलब ये है। देखिए बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। रेखित और अरेखित पेशी कोशिकाओं में क्या अंतर है?
ये आपके सामने ऑप्शंस है, देख लीजिए पूरा बोर्ड ही भर चुका है। ऑप्शन नंबर ए कहता है कि अरेखित पेशियां तंत्रिकाओं से नहीं जुड़ी होती जबकि रेखित पेशियां जुड़ी होती है। क्या ये बात सही है? ऑप्शन नंबर बी, रेखित पेशियों में केंद्रक नहीं होता है जबकि अरेखित पेशियां द्विकेंद्रित होती है। क्या ये बात सही है? ऑप्शन नंबर सी कहता है कि अरेखित पेशियों का ऐच्छिक संकुचन नहीं होता जबकि ऐच्छिक पेशियों का अपनी इच्छा से संकुचन होता है। और ऑप्शन नंबर डी है कोई नहीं। सबसे पहले मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में बता देता हूं कि क्वेश्चन आपसे क्या कहना चाह रहा है। आप सभी को पता है जो पेशियां होती है वो तीन प्रकार की होती है, नहीं पता है तो अभी पता लग जाएगा, आगे मैं आपको सब कुछ सिखाने वाला हूं। रेखित पेशी, अरेखित पेशी और हृदय पेशी। यहाँ पर ये जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है वो रेखित पेशी से और अरेखित पेशी से पूछा गया है, दोनों को मिक्स में करके जब आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। पहला ऑप्शन कह रहा है कि जो अरेखित पेशियां होती है क्या वो तंत्रिकाओं से नहीं जुड़ी होती जबकि रेखित पेशियां जुड़ी होती है। ये बात सही है तो आप आंसर ए कर दीजिए। अगर आपको लगता है कि रेखित पेशियों में केंद्रक नहीं पाया जाता, केंद्रक तो समझते हो ना आप, केंद्रक नहीं होता है जबकि अरेखित पेशियां द्विकेंद्रित होती है, ये बात सही है तो ये आंसर कर दीजिए। ऑप्शन नंबर सी कहता है कि अरेखित पेशियों का ऐच्छिक संकुचन नहीं होता जबकि ऐच्छिक पेशियों का अपनी इच्छा से संकुचन होता है। अगर ये बात सही है तो ये आंसर कर दीजिए। ऑप्शन नंबर डी है कोई नहीं। तो भैया इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अब आपको कुछ भी समझ में नहीं आया होगा, समझ में अब आ जाएगा, क्योंकि अब मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखाने वाला हूं मसल से संबंधित, पेशियों से संबंधित, जहां से आपको सारी की सारी नॉलेज आ जाएगी। ध्यान से समझ लेना, आगे आने वाले 10-15 मिनट अगर आप मुझे ध्यान से सुनते हो तो मैं गारंटी के साथ वादा करता हूं कि कंकाल तंत्र से आज के बाद में इस मसल्स वाले टॉपिक से जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा उस क्वेश्चन का आंसर आप कर पाओगे। बट शर्त मेरी यह है, ध्यान से सुनना है। मैं ऑप्शन मिटा देता हूं क्योंकि हमारे पास डिजिटल बोर्ड तो है नहीं है कि स्लाइड को चेंज करके दूसरी स्लाइड पे आपको समझा दिया फिर वापस ऑप्शन बता दिए। तो भैया इस क्वेश्चन को आप उतार लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं हट जाता हूं, फिर आप जो मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखाता हूं उस कॉन्सेप्ट से आप इस क्वेश्चन को देख सकते हो। ठीक है, ओके, मिटा देता हूं। देखिए भैया, अब हम सीखने वाले हैं मांसपेशियों के बारे में, मसल्स के बारे में, जिसे आप पेशी भी कह सकते हो। ठीक है, बिल्कुल आसान भाषा में पढ़ेंगे और हमें कोई जल्दी नहीं है, अभी एग्जाम भी हमारी दूर है, लेकिन आपको जो सीखना है वो बहुत अच्छे से सीखना है, ठीक है। ओके, मसल्स यानी कि पेशियों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ से जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है कि पेशियों का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है उस शाखा को क्या कहा जाता है? तो उस शाखा को कहा जाता है भैया मायोलॉजी। क्या कहा जाता है? मायोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मायोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है भैया? मायोलॉजी कहा जाता है। और एक दूसरी ब्रांच और है, वो भी आपके ऑप्शन में कभी-कभी आ सकती है, वो है भैया सार्कोलॉजी। वो कौन सी है? सार्कोलॉजी। तो ये दोनों ब्रांच है भैया, इन दोनों ब्रांच में से कोई भी आपको ऑप्शन में दे सकता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि मसल्स यानी कि पेशी का अध्ययन हम विज्ञान की जिस शाखा में करते हैं, जिस ब्रांच में करते हैं, उस ब्रांच को कहा जाता है भैया मायोलॉजी या फिर सार्कोलॉजी। पहली बात क्लियर है, किसी को कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। देखिए हमारी जो बोन्स होती है, अरे भाई हमारी जो हड्डियां होती है, हमारी जो हड्डियां होती है, हड्डी और जो हमारी त्वचा होती है, जो स्किन होती है, इसके बीच में ये आपकी मसल्स उपस्थित होती है, ये आपकी मांसपेशी उपस्थित होती है। ये हमारी स्किन है, ये हमारी त्वचा है, इसके नीचे हड्डी है। तो हड्डी के बीच में और आपकी त्वचा के बीच में जो भाग आपको दिखाई देता है वो होता है भैया मसल्स, वो होता है आपकी पेशी। किसी को कोई प्रॉब्लम? जैसे कि मैं सबसे पहले यहाँ पर कट लगाता हूँ तो स्किन कटेगी, उसके बाद में मसल्स दिखाई देगी आपको, पेशियाँ दिखाई देगी, मांसपेशियाँ दिखाई देगी, उसके बाद में आपकी हड्डी आएगी। इतनी बात क्लियर है? तो ये हड्डी और आपकी स्किन के बीच वाला भाग है। इतनी बात क्लियर है? किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अब देखिए इसमें एक गुण पाया जाता है, इसमें संकुचन और शिथिलन का गुण होता है भैया, संकुचन का और शिथिलन का। ये संकुचन अभी आपके ऑप्शन में भी आया था। संकुचन का मतलब होता है सिकुड़ना और शिथिलन का मतलब होता है फैलना। तो इसमें संकुचन और शिथिलन इन दोनों का गुण पाया जाता है भैया। तो इस बात के बारे में भी आपको ध्यान रखना है, जिससे ये अपना कार्य करती रहती है। कौन? ये मसल्स, ये पेशी, ये मांसपेशी। किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और दूसरी बात आपको क्या याद रखनी है, भ्रूण की तीन परत होती है जिससे आपके शरीर के अंगों का निर्माण होता है। सबसे बाहर वाली जो होती है वो होती है एक्टोडर्म, बीच वाली जो होती है वो होती है मीजोडर्म, और सबसे अंदर वाली जो होती है वो होती है एंडोडर्म। ये अलग-अलग परत है भ्रूण की, जिससे आपके शरीर के अलग-अलग अंगों का निर्माण होता है। अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो मसल्स होती है, ये जो पेशी होती है, ये जो मांसपेशी होती है, इन पास इस मांसपेशियों का निर्माण भ्रूण की किस परत से होता है, तो आपको राइट आंसर करके आना है मेसोडर्म से होता है भैया। लेकिन अपवाद के तौर पर आपको याद रखना है, आपकी जो आंख होती है उस आंख में एक तो सिलियरी मांसपेशी होती है, सिलियरी, और एक होती है भैया आइरिस। ये दोनों जो मसल्स है, ये दोनों जो पेशी है, इन दोनों पेशियों का निर्माण होता है भैया एक्टोडर्म वाले भाग से। तो कभी-कभी आपसे ये चीज भी पूछ ली जाती है, तो इस चीज के बारे में आपको पता होना जरूरी है भाई, इस चीज के बारे में आपको पता होना जरूरी है। तो अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि मसल्स का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है वो शाखा कौन सी है, वो शाखा है मायोलॉजी या फिर सार्कोलॉजी। ये कहाँ होती है? हमारी स्किन और हड्डियों के बीच में, बोन्स और स्किन के बीच में। इसमें जो गुण पाया जाता है वो पाया जाता है संकुचन और शिथिलन का, यानी कि सिकुड़ने और फैलने का गुण पाया जाता है। इस मांसपेशियों का जो निर्माण होता है वो भ्रूण के मीजोडर्म वाले परत से होता है, लेकिन अपवाद के तौर पर आपको सिलियरी और आइरिस मांसपेशी याद रखनी है जो कि आंख की है और इनका निर्माण होता है एक्टोडर्म से। टोटल हमारे शरीर में छह सौ उनतालीस पेशी होती है, जिसमें से सबसे ज्यादा हमारी पीठ पर होती है भैया लगभग एक सौ अस्सी। कितनी होती है? छह सौ उनतालीस मांसपेशियां होती है, जिनमें से हमारी जो पीठ होती है इस पीठ पर सबसे ज्यादा होती है, लगभग में एक सौ अस्सी होती है। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी है तो बताओ कमेंट बॉक्स में। सबसे छोटी मांसपेशी कौन सी है, सबसे मजबूत पेशी कौन सी है। जब मैंने आपको कंकाल तंत्र वाले चैप्टर की थ्योरी पढ़ाई थी तो मैंने वहां पर आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया था। ये मस्कुलर सिस्टम वाला चैप्टर मैंने आपको अलग से भी पढ़ा रखा है, तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा भैया, आप जाकर पढ़ सकते हो। तो ग्लूटस मैक्सिमस, ग्लूटस मैक्सिमस जांघ की एक मसल्स होती है जो कि हमारे शरीर की सबसे बड़ी पेशी है। और सबसे छोटी पेशी होती है होती है स्टेपीडियस, जो कि हमारे कान में होती है। सबसे मजबूत जो मसल्स होती है, सबसे मजबूत जो पेशी होती है वो होती है हमारी जीभ की, जिसका नाम है मेसेटर, जिसका नाम है मेसेटर। तो किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए भैया। तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए भैया, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
भैया आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? सबसे बड़ी कौन सी है? ग्लूटस मैक्सिमस, सबसे छोटी स्टेपीडियस और सबसे मजबूत मैसेटर जो कि जीभ की है। इतनी बात क्लियर है? ओके भैया। अब जो मसल्स होती है ना वो तीन प्रकार की होती है। पहली होती है भैया रेखित पेशी, रेखित पेशी। दूसरी होती है भैया अरेखित पेशी, अरेखित पेशी। और तीसरी होती है भैया हृदय पेशी। बिल्कुल आसान भाषा में पढ़ाने वाला हूं भैया। पहली होती है रेखित पेशी, दूसरी होती है अरेखित पेशी और तीसरी होती है हृदय पेशी। ध्यान से समझना। रेखित पेशी जो होती है इन्हें ऐच्छिक पेशियां भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है भैया इन्हें? इन्हें ऐच्छिक पेशियां भी कहा जाता है। अब बात आती है कि भैया इन्हें ऐच्छिक पेशी क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये हमारी इच्छा से काम करती है, क्योंकि ये हमारी इच्छा से काम करती है, इस वजह से इन पेशियों को क्या कहा जाता है? ऐच्छिक पेशी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऐच्छिक पेशी कहा जाता है। ये हमारी हड्डियों से जुड़ी हुई होती है। किससे जुड़ी हुई होती है? ये बोन से जुड़ी हुई होती है, हड्डियों से जुड़ी हुई होती है। इस वजह से इन पेशियों को कंकालीय पेशी भी कहा जाता है। इस वजह से इन्हें क्या कहा जाता है? कंकालीय पेशी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कंकालीय पेशी भी कहा जाता है। मुख्य रूप से ये जो रेखित पेशी है, ये जो ऐच्छिक पेशी है, जो हमारी हड्डियों से जुड़ी हुई होती है, इस कारण से कंकालीय पेशी कहा जाता है। ये मुख्य रूप से आपके हाथ पर, आपके हाथ में, आपके पैरों में, आपकी पीठ में, आपके गर्दन में, इन जगह पर पाई जाती है, इन जगह पर पाई जाती है, इन जगह पर पाई जाती है। अब इसकी संरचना से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भाई जो रेखित पेशी होती है इसकी संरचना कैसी होती है। मेरी बातों को ध्यान से समझना और एक एक चीज़ को लिख लेना। और अगर आपने ये चैप्टर नहीं पढ़ा है तो मैंने मस्कुलर सिस्टम वाला चैप्टर पर्सनल पढ़ा रखा, आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ा है। या तो मैं आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करवा रहा हूँ, इस वजह से मैं आपका रिवीजन करवाते हुए क्वेश्चनों को आगे बढ़ता हुआ ले जा रहा हूँ। लेकिन ये सारी चीज़ें मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका, अगर आपने नहीं पढ़ी है तो ये आपकी गलती है। आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा भैया, जाकर पढ़ लेना। मस्कुलर सिस्टम यानी कि पेशी तंत्र के नाम से चैप्टर है भैया। तो इसकी संरचना कैसी होती है? तो इसकी संरचना होती है भैया बेलनाकार, बेलनाकार होती है, बहुकेंद्रीय होती है। ये बहुकेंद्रीय का मतलब क्या है, इसमें बहुत सारे केंद्रक होते हैं। इसका मतलब क्या है, इसमें बहुत सारे केंद्रक होते हैं और ये लंबी होती है भैया। यहाँ पर मैंने इसकी संरचना में आपको भैया तीन चीजें बताई। बेलनाकार होती है, बेलनाकार का मतलब समझते हो, इस तरीके से बहुत लंबी होती है, बेलनाकार होती है, बेलन के आकार के समान होती है, ऐसे लंबी होती है। मैं यहाँ पर टाइम कितना हो चुका है, हाँ पंद्रह सोलह मिनट हो चुकी है, तो मैं यहाँ पर स्क्रीन पर आपको डायग्राम लगा दूंगा, तो यहाँ पे देख लेना भैया आप। मैं लिख लेता हूँ पंद्रह मिनट पर एक डायग्राम लगाना है। जब एडिटिंग करता हूँ ना तो प्रॉब्लम आती है भैया, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर मैं डायग्राम लगा दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो रेखित पेशी है भाई, जो रेखित पेशी है, इन रेखित पेशियों की जो संरचना है वो बेलनाकार आपको दिखाई दे रही है। इसमें बहुत सारे केंद्रक होते हैं, इसमें बहुत सारे केंद्रक होते हैं। बहुकेंद्रक का मतलब होता है बहुत सारे केंद्रक, और ये लंबी होती है, ये इसकी पर संरचना होती है। आपसे अगर पूछा जाए कि भैया रेखित पेशी जो होती है, जो ऐच्छिक पेशी होती है, फिर जो कंकालीय पेशी होती है, वो कहाँ कहाँ होती है, हाथों में होती है, पैरों में होती है, पीठ में होती है, गर्दन में होती है। तो किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। तो रेखित पेशी के बारे में आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि एक्चुअली में रेखित पेशियाँ होती क्या है। अब मैं आपको अरेखित पेशियों के बारे में बता देता हूँ। बता दूं भैया, किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मिटा देता हूँ भैया, ठीक है। अब अरेखित पेशियों के बारे में समझ लेते हैं। ओके, अरेखित पेशियों को कहा जाता है अनैच्छिक पेशियां। क्या कहा जाता है? अनैच्छिक पेशियां कहा जाता है भैया। इन्हें कहा जाता है अनैच्छिक पेशियां। अनैच्छिक पेशियां क्यों कहा जाता है? क्योंकि भैया ये हमारी इच्छा से काम नहीं करती है, ये हमारी इच्छा से काम नहीं करती है, इस वजह से इन्हें अनैच्छिक पेशियां कह दिया। जबकि रेखित पेशियों को ऐच्छिक पेशी का, क्योंकि वो हमारी इच्छा से काम कर रही थी। तो अरेखित पेशियां जो होती है इन्हें अनैच्छिक पेशियां भी कहा जाता है, क्योंकि हमारी इच्छा के बगैर काम करती है। और ये याद रखना, यह हड्डियों से भी जुड़ी हुई नहीं होती, यह हड्डियों से भी जुड़ी हुई नहीं होती, इस वजह से इन्हें कहा जाता है अकंकालीय पेशी। अकंकालीय पेशी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अकंकालीय पेशी कहा जाता है। इतनी बात क्लियर है। अब भैया हाथ, पैर, पीठ और गर्दन में तो रेखित पेशी होती है, लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि ये जो अरेखित पेशी होती है ये कहाँ कहाँ उपस्थित होती है, तो आपको क्या क्या याद रखना है? आपको याद रखना है भैया आहार नाल, आहार नाल। आहार नाल की शुरुआत कहाँ से होती है? मुख से होती है। मुंह के बाद में भोजन खा जाता है भोजन नली में, भोजन नली के बाद में भोजन खा जाता है पेट में, पेट के बाद में भोजन खा जाता है छोटी आंत में, छोटी आंत के बाद में भोजन खा जाता है बड़ी आंत में, और तब जाकर के शरीर से बाहर निकलता है एनएस गुद्दा वाले भाग की सहायता से, है कि नहीं। तो ये आहार नाल का जो मार्ग है, इसमें जो मांसपेशी पाई जाती है, जो मसल्स पाई जाती है, वो अरेखित पेशी होती है भैया। इसके अलावा पित्ताशय, जो आपका पित्ताशय होता है, जो आपका पित्ताशय होता है, शायद इसे गोल ब्लेडर कहा जाता है इंग्लिश में पित्ताशय को। तो जो पित्ताशय होता है, इस पित्ताशय में भी भैया जो मसल्स होती है वो अरेखित होती है, अनिच्छिक होती है, अकंकालीय होती है। इसके अलावा मूत्राशय, जिसमें मूत्र इकट्ठा होता है, गर्भाशय, उसके अलावा सीसन, योनि, पलिहा, इन सभी में, इन सभी में किस प्रकार की पेशी होती है, किस प्रकार की मांसपेशी होती है, अरेखित मांसपेशी होती है, अनिच्छिक मांसपेशी होती है। तो ये चीज़ तो आपको याद रखनी ही रखनी है। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है भैया, इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है इसकी संरचना। तो इसकी संरचना कैसी होती है, तो याद रखना इसकी संरचना पतली होती है, पतली होती है, है कि नहीं। स्पेंडल आकृति की होती है, स्पेंडल आकृति की होती है। और भैया इसमें एक केंद्रक पाया जाता है। इसमें केंद्रक की संख्या कितनी होती है? एक केंद्रक होता है। याद रखना है, रेखित पेशी में बहुत सारे केंद्रक होते हैं, लेकिन अरेखित पेशी और हृदय पेशी में एक एक केंद्रक होता है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसमें बहुत सारे होते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, छोटी छोटी बात है। इसकी आकृति कैसी होती है तो मैं आपको बना करके बता देता हूँ। कुछ इस तरीके की होती है भैया इसकी आकृति, जिसमें यहाँ पर केंद्रक पाया जाता है। ये गोल होती है ऐसे, हाँ इस तरीके की दिखाई देती है आपको। ऐसे बहुत सारी होती है भैया, और इसके बीच में केंद्रक पाया जाता है यहाँ पर, कुछ इस प्रकार की आपको दिखाई देती है। वैसे मैं डायग्राम बना दूंगा, दूसरा डायग्राम कितने मिनट पर है भैया? 21 मिनट पर है, तो ये भी मैं बना दूंगा, ये भी मैं बना दूंगा। तो किसी को कोई प्रॉब्लम, ये याद रख लेना, पतली होती है, ये देखो सकते हो पतली तो है, स्पिंडल आकृति की होती है और एक केंद्रक होता है।
किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। ओके, हृदय पेशी के बारे में बात कर लेते हैं। तो हृदय पेशी जो होती है वो हृदय में ही होती है भैया। ये पेशियाँ कहाँ होती है? हृदय की दीवारों में उपस्थित होती है। लेकिन इसकी संरचना के बारे में आपको पता होना जरूरी है। बेलनाकार होती है, एक केंद्रक होती है, उसके अलावा शाखा युक्त होती है। जो हृदय की जो संरचना होती है, हृदय पेशियों की जो संरचना होती है, ये भी इंपॉर्टेंट है। वो क्या होती है भैया? तो देखिए, एक केंद्रक पाया जाता है, सबसे पहले केंद्रक याद कर लीजिए। उसके अलावा बेलनाकार होती है, और बेलनाकार क्या क्या थी? रेखित पेशियां भी तो बेलनाकार ही थी, लेकिन ये भैया शाखा युक्त है भैया, ये शाखा युक्त है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है हृदय पेशियों में। इससे ज्यादा आपको कुछ याद नहीं रखना। एक चीज और याद रखनी है कि जो रेखित पेशियां होती है इसमें हल्के वह गहरे पट्ट पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? हल्के वह गहरे पट्ट पाए जाते हैं, जो आपको स्पष्ट रूप से दिखाई देगा। मैंने डायग्राम लगा दिया है पहले और यहाँ पर भी लगा दूंगा, अगर यहाँ पर रह जाता है, वैसे 22 मिनट पे है ना, हाँ तो मैं लगाने की कोशिश करूंगा, यहाँ भी लगा दूंगा, ठीक है भैया। तो आप देख लेना, यहाँ पर स्पष्ट रूप से हल्के व गहरे पट दिखाई दे रहे हैं आपको, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट आपसे एग्जाम में पूछी गई है, इस वजह से मैं आपको लिखवा रहा हूँ। रेखित पेशियों में आपको क्या याद रखना है? हल्के व गहरे पट, हल्के व गहरे पट उपस्थित होते हैं। ये चीजें इंपॉर्टेंट है भैया। अब ये जो चीजें मैंने आपको बताई है, अगर आपने ध्यान से सुनी है, एक एक चीज को ध्यान से सुना है, तो ये सारी की सारी ही चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब आगे आने वाले 20-25 मिनट में मैं जो आपको क्वेश्चन करवाने वाला हूं, उन सभी क्वेश्चनों का आंसर आप चुटकियों में हल कर सकते हो। बट शर्त इतनी सी है कि जो मैंने आपको पिछले 10-15 मिनट में पढ़ाया है, याद करवाया है, वो सारी चीजें आपको याद होना जरूरी है। तो पहले तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इन सभी का। ले लिया आपने स्क्रीनशॉट? ओके भैया। अब देखिए भैया, स्क्रीनशॉट आपने ले लिया। अब पहला क्वेश्चन जो आपने स्क्रीनशॉट ले रखा है, अब उसमें ध्यान से पढ़िए। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि रेखित और अरेखित पेशी कोशिकाओं में क्या अंतर है, यह आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर ऑप्शन पहला दिया गया है कि जो अरेखित पेशियां होती है वो तंत्रिकाओं से नहीं जुड़ी होती, जबकि रेखित पेशियां जुड़ी होती है। क्या मैंने आपको बताया है क्या रेखित पेशियां तंत्रिकाओं से जुड़ी हुई होती है और अरेखित पेशियां नहीं जुड़ी होती? मैंने आपको ये बताया है कि जो रेखित पेशियां है वो हड्डियों से जुड़ी हुई होती है, इसलिए इन्हें हमने क्या कहा, कंकालीय पेशी कहा।
तो ये आंसर गलत हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा। ओके, ऑप्शन नंबर बी के बारे में देखते हैं। रेखित पेशियों में केंद्रक नहीं होता है जबकि अरेखित पेशियां द्विकेंद्रित होती है। क्या मैंने आपको ऐसा बताया है क्या कि रेखित पेशियों में केंद्रक नहीं होता है? मैंने तो आपसे ये कहा भैया कि रेखित पेशियों में केंद्रक पाया जाता है और एक नहीं बहुत सारे केंद्रक पाए जाते हैं। लंबी होती है, बेलनाकार होती है, इसकी संरचना, इसमें बहुत सारे केंद्रक होते हैं। जो केंद्रक होते हैं वो किनारों पर और होते हैं, ये और मैंने आपको बताया था। और अरेखित पेशियों में तो भैया एक ही केंद्रक पाया जाता है, द्विकेंद्रित नहीं होते, दो केंद्रक नहीं होते। इतनी बात क्लियर है, तो ऑप्शन नंबर बी भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी के बारे में बात करते हैं। अरेखित पेशियों का ऐच्छिक संकुचन नहीं होता जबकि ऐच्छिक पेशियों का अपनी इच्छा से संकुचन होता है। बिल्कुल सही बात है। संकुचन का मतलब होता है सिकुड़ना। जो हमारी इच्छा से काम करे वो होती है ऐच्छिक पेशियां। अरे भाई तो ऐच्छिक पेशियों में जो संकुचन होगा वो हमारी इच्छा से ही तो होगा भाई, हमारी इच्छा से ही तो होगा। जबकि अरेखित पेशियों को अनैच्छिक पेशियां कहा, यानी कि ये अब पेशियां जो होती है अरेखित पेशियां, ये हमारी इच्छा से काम नहीं करती, तो इच्छा से काम नहीं करती तो हमारी इच्छा से संकुचन होगा क्या उसमें? नहीं होगा। और रेखित पेशियों में हमारी इच्छा से संकुचन होगा, इसलिए भैया आपका ऑप्शन नंबर तीन जो है, ऑप्शन नंबर जो सी है वो सही हो जाएगा। तो पिछले 10, 15, 20 मिनट में हमने जो चीज़ें पढ़ी है, जो चीज़ें सीखी है, बिल्कुल आसान भाषा में सीखी है। मैंने आपको कोई बड़ा चढ़ा कर नहीं बताया, जो चीज़ें बताई है सटीक चीज़ें बताई है, बिल्कुल आसान भाषा में बताई है। और मैं आपको जो पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको जो कंटेंट उपलब्ध करवा रहा हूँ, वो आपकी एग्जाम को देखते हुए उपलब्ध करवा रहा हूँ। जो क्वेश्चन आपसे रेलवे ग्रुप डी में पूछे गए, एनटीपीसी में, एएलपी टेक्नीशियन में, आरआरबी जेई में, आरपीएफ में या फिर अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चनों को आधार मानते हुए मैंने अपना कंटेंट तैयार किया है और वही चीजें मैं आपको सिखा रहा हूं जो आपसे एग्जाम में पूछी जाती है। फालतू की चीजें मैं आपको एक भी नहीं बताई। जो चीजें मैंने अभी आपको बताई है, ज़्यादा नहीं 10-15 मिनट में हमने पूरा मस्कुलर सिस्टम एक तरीके से देखा जाए तो जहाँ तक आपका सिलेबस जाता है, यानी कि जहाँ तक आपसे रेलवे में पूछा जाता है, वो सभी चीज़ें मैंने आपको बताई है। देखो कॉम्पिटिटिव एग्जाम एक ऐसी एग्जाम है, आप जितना पढ़ोगे उतना ही कम है, लेकिन मेरा ये मानना है कि जो चीज़ें आप पढ़ रहे हो क्या वो अच्छी है क्या? अच्छी का तात्पर्य यहाँ पर यह है क्या ये हमारी एग्जाम में आते हैं क्या, तो वो चीज़ें आपको पढ़नी है।
जो हमारी एग्जाम में पूछी जाती है। और पहले जैसे क्वेश्चन नहीं आते, जिस तरीके से आप सोचते हो कि भाई मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है, तो अब आजकल इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, ना के बराबर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बहुत अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं भैया। आप सोचते होंगे कि रेलवे ग्रुप डी सबसे इजी एग्जाम है, रेलवे में जितनी भी एग्जाम होती है उनमें से, लेकिन मेरा ये मानना है कि रेलवे ग्रुप डी में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो बहुत अच्छे लेवल के पूछे जाते हैं। मैं सबसे टफेस्ट एग्जाम मानता हूँ रेलवे ग्रुप डी की, अगर वैसे देखा जाए तो, क्योंकि इसका जो पेपर होता है ना वो बहुत अच्छे लेवल का बनाया जाता है, अच्छे तरीके से बनाया जाता है। हाँ, इसमें होता क्या है, इतना सा फर्क है कि कुछ क्वेश्चन आता है वो बिल्कुल जीरो लेवल के होते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चनों का अगर हम एवरेज निकाल कर देखें तो बहुत अच्छी एग्जाम का पता बताते हैं वो क्वेश्चन कि भैया रेलवे ग्रुप डी जो है वो बहुत अच्छी एग्जाम है, है कि नहीं है। आप सभी को पता है एएलपी में भी वैकेंसी बढ़ चुकी है, मैंने कम्युनिटी पोस्ट में पोस्ट भी कर दी है, आशा करता हूँ आपने देख ली होगी। और हाँ, आ, मैं कम्युनिटी पोस्ट में कम्युनिटी पोस्ट में आप सभी को पता है मैं सुबह छः बजे और शाम छः बजे Biology, केमिस्ट्री, फिजिक्स के क्वेश्चन डालता रहता हूँ, जिसका आंसर हर रोज़ आठ दस हज़ार स्टूडेंट देते हैं। जब हमने शुरुआत किया था तो भैया लगभग दो पाँच स्टूडेंट देते थे शुरुआत में। थोड़े दिन बाद में मैं लगातार प्रयास करता रहा तो सौ, दो सौ, पाँच सौ, चार सौ पर अगर पाँच सौ भी आंसर दे देते दे देते थे उन क्वेश्चनों का आंसर तो स्टूडेंट तो मुझे बहुत खुशी होती थी। लेकिन आज आप सबका प्यार इतना अच्छा है कि आठ दस हज़ार स्टूडेंट हर रोज़ उन क्वेश्चनों का आंसर देते हैं। और धीरे धीरे मैं आशा करता हूँ कि ऐसे ही क्वेश्चन मैं डालता जाऊँगा जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और धीरे धीरे करके आप यह आंकड़ा भी और बढ़ा दोगे। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपके पास हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट Biology पढ़ाता हूं इस यूट्यूब चैनल पर सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। मैंने Biology के बहुत सारे चैप्टर करवा रखे हैं, बहुत सारे चैप्टरों के एमसीक्यू क्वेश्चन करवा रखे हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। इतनी बात क्लियर है। अब भैया इस मसल से, मांसपेशियों से पिछली एग्जामों में जो जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सभी क्वेश्चन मैं आपके सामने एक एक करके रखता हूं और उन सभी क्वेश्चनों का आपको आंसर देना है। तो पहला क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया भैया, मसल्स के बारे में, मांसपेशियों के बारे में जो सारी चीजें हैं वो सारी चीजें भी आपको क्लियर हो गई होगी। अब क्या हमने वास्तविकता में जो कॉन्सेप्ट सीखा है या फिर समझा है, क्या उसमें से ही हमारी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं या नहीं पूछे जाते हैं? बात तो ये है भैया, भाई बात तो ये है, जो कुछ भी पढ़ो वो चीज पढ़ो जो हमसे हमारे एग्जाम में पूछी जाती है। और मेरा फोकस यही रहता है कि मैं आपको वही चीज पढ़ाऊं जो आपसे आपके एग्जाम में पूछी जाए।
ओके, तो अब स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं सेकंड क्वेश्चन पर चलता हूं डायरेक्ट भैया, इसे मिटा करके चले भैया। ओके देखिए भैया, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो कहता है कि रेखित पेशियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। मैं आपको रेखित पेशियों के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा चुका, एक बार मैं आपका फिर रिवीजन करवा देता हूं ताकि इस क्वेश्चन का आंसर देने में आपको सरलता रहेगी। रेखित पेशियां को हम ऐच्छिक पेशियां भी कहते हैं, रेखित पेशियों को हम ऐच्छिक पेशियां भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये ऐसी पेशियां होती है भैया जो हमारी इच्छा से काम करती है। ये पेशियां हड्डियों से जुड़ी हुई होती है, इसलिए इन्हें हमने कंकालीय पेशी भी कहा। सॉरी, मुख्य रूप से ये हाथ, पैर, पीठ और गर्दन पर उपस्थित होती है। मैंने आपको बताया था कि इस पर हल्के व गहरे रंग के पट मौजूद होते हैं। उसके अलावा मैंने आपको बताई थी कि इसकी जो आकृति है वो लंबी होती है, बेलनाकार होती है और भैया बहुकेंद्रीय होती है, यानी कि इसमें बहुत सारे केंद्रक मौजूद होते हैं। क्या आपको याद आई पिछली क्लास? से कहने का मतलब पिछला क्वेश्चन आपको याद आया, इसी क्लास में मैंने आपको सिखाई थी। तो अगर ये सारी चीज़ें आपको याद है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप अच्छे से दे सकते हैं। और ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया है भाई, आरआरबी ग्रुप डी में कब है? अभी 2022 में, 28/9/2022 को, 28/9/2022 को। ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए, इनकी कोशिकाएं लंबी, असुडित सिरों वाली और अशाखित होती है। ऑप्शन नंबर बी है लंबी, यानी कि इनकी जो कोशिकाएं हैं रेखित पेशियों की वो लंबी, असुडित सिरों वाली, अशाखित और बेलनाकार होती है। ऑप्शन नंबर सी है इनमें स्पष्ट हल्के व गहरे पट उपस्थित होते हैं। ऑप्शन नंबर डी है असुडित बेलनाकार आकृति वह शाखित होती है। भैया बताइए, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा अगर आप ध्यान से समझते हो तो। देखिए ऑप्शन नंबर ए के बारे में चर्चा करते हैं। रेखित पेशियों में पाई जाने वाली जो कोशिका होती है उनकी संरचना मैंने आपको बताई थी भैया कि लंबी होती है, बेलनाकार होती है और बहुकेंद्रित होती है। इसमें लंबी है, है भैया। असुडित सिरों वाली की मैंने कोई चर्चा की थी क्या? नहीं की थी, तो ये ऑप्शन वैसे ही गलत हो जाएगा, आगे जाने की आवश्यकता नहीं है। ऑप्शन नंबर बी की बात करते हैं कि रेखित पेशियों में इनकी जो कोशिका होती है, रेखित पेशियों की जो कोशिका होती है वो लंबी होती है, बिल्कुल लंबी होती है। असुडित सिरों वाली होती है, नहीं भैया हमने कोई चर्चा नहीं की, गलत हो गया।
ऑप्शन नंबर सी के बारे में बात करते हैं कि इनमें स्पष्ट हल्के व गहरे रंग के पट होते हैं। बिल्कुल मैंने आपसे कहा कि इसमें स्पष्ट व हल्के पट होते हैं। मैंने आपसे कहा था कि इसमें स्पष्ट हल्के व गहरे पट मौजूद होते हैं भैया रेखित पेशियों में, तो ये हमारा option number C right answer हो जाएगा। लेकिन ऑप्शन नंबर डी को और चेंज कर देते हैं कि रेखित पेशियों में जो कोशिका पाई जाती है वो असुडित होती है। अरे भैया असुडित और ये सुडित में हमने चर्चा ही नहीं की थी भैया, ये तो ऑप्शन वैसे ही गलत हो गए। तो जो चीज़ आप पढ़ रहे हो उसको ध्यान से अगर आप पढ़ोगे, ध्यान से अगर समझोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी भविष्य में। जब भी आप आपके एग्जाम हॉल में प्रवेश करोगे तो सिर्फ कॉन्सेप्ट याद रखिए, सारी की सारी ही चीज़ें आपको बिल्कुल इजी तरीके से, इजी वे में समझ में आ जाएगी। तो दो क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं भैया। क्वेश्चन नंबर तीन की ओर चलते हैं। आशा करता हूँ यहाँ तक की कहानी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया आपने, ओके भैया। देखिए भैया अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। क्वेश्चन नंबर दो कंप्लीट कर चुके, अब तक मैंने आपको जो सिखाया है उसी में से ही ये क्वेश्चन आपसे आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर तीन जो है वो रेलवे ग्रुप डी में पूछा गया है पंद्रह नौ दो हज़ार बाईस को। लेटेस्ट क्वेश्चन करवा रहा हूँ, जो क्वेश्चन करवा रहा हूँ वो सभी क्वेश्चन, और आप देख सकते हो इस कंकाल तंत्र वाले चैप्टर में हम इंतजार कर रहे होते हैं कि हड्डियों से क्वेश्चन पूछे, हड्डियों से क्वेश्चन पूछे, हड्डियों से क्वेश्चन पूछे, लेकिन भैया यहाँ पर हड्डियों से क्वेश्चन नहीं पूछे गए, मसल से क्वेश्चन पूछ लिए, मांसपेशियों से क्वेश्चन पूछ लिए भैया, पेशियों से क्वेश्चन पूछ लिए। तो आपको सब चीजें पढ़नी होती है। क्वेश्चन नंबर तीन कहता है कि ऐच्छिक पेशियों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। जब भी आप आपके एग्जाम में बैठते हो तो भैया दिल और दिमाग दोनों से बैठो, इधर उधर बिल्कुल भी ध्यान नहीं जाना चाहिए आपका। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है। कभी-कभी क्या होता है, हम जल्दीबाजी में क्वेश्चन को गलत करके आ जाते हैं। कैसे? जैसे कि ऐच्छिक पेशियों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है, पढ़ लिया। पहला पढ़ा, इन पेशियों को कंकाल पेशियां भी कहा जाता है। हाँ ऐच्छिक पेशियां है भाई, कंकाल पेशियां कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक क्लियर, आगे पढ़ते ही नहीं है। तो इस प्रकार से गलती होती है भैया, भाई इस प्रकार से गलती होती है, आप मानो या ना मानो। इसलिए मैं कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन हो उस क्वेश्चन को पूरा पढ़ना है, ध्यान से पढ़ना है। तो क्वेश्चन नंबर तीन कहता है कि ऐच्छिक पेशियों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है, आपको गलत कथन का चयन करना है। और जो ऑप्शन दिए गए हैं वो देखिए, ये मैंने खुद ने नहीं बनाए हैं ऑप्शन, ये आपकी एग्जाम में जो ऑप्शन आए हैं वही ऑप्शन है, सारे के सारे ही ऑप्शन मस्त है।
बिल्कुल आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया है 15/9/2022 को। पहला ऑप्शन देखिए, इन पेशियों को कंकाल पेशी भी कहा जाता है। मैंने आपको सिखाया था कि जो रेखित पेशियां होती है उन्हें ही ऐच्छिक पेशियां कहा जाता है, क्योंकि ये हमारी इच्छा से काम करती है और ये हड्डियों से जुड़ी हुई होती है, इस वजह से इन्हें क्या कहा, इसलिए इन्हें कंकालीय पेशी कहा। तो बिल्कुल स्पष्ट रूप से लिख रखा है कि इन्हें कंकाल पेशी कहा जाता है। हाँ भाई कहा जाता है, हमने कब मना किया है, तो ये तो सही है। ऑप्शन नंबर बी के बारे में बात करते हैं, ये ज्यादातर अस्थियों से जुड़ी हुई होती है, बिल्कुल, इसलिए तो इसे कंकालीय पेशी हमने कहा है क्योंकि ये ज्यादातर हड्डियों से जुड़ी हुई होती है। ऑप्शन नंबर सी, इसमें हल्के व गहरे पट स्पष्ट होते हैं। अभी पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि इसमें जो हल्के और गहरे स्पष्ट पट होते हैं भैया, ये भी मैंने आपको बताया है। तो बी और सी भी सही हो गया भैया। ऑप्शन नंबर डी गलत होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी कहता है कि लंबी बेलनाकार अशाखित एकल केंद्रीय होती है इसकी संरचना, यानी कि जो ऐच्छिक पेशियां है इनमें जो कोशिका पाई जाती है उसकी संरचना कैसी होती है, लंबी होती होती है भाई, बेलनाकार होती है, होती है भाई, अशाखित होती है, बिल्कुल होती है भाई। अशाखित शाखा कहाँ है, नहीं है, आप देख सकते हो, मैंने आपको पहले भी स्क्रीनशॉट लगाया है, लेकिन ये चीज गलत है भैया। एकल केंद्रीय होती है, ये गलत है, एकल केंद्रीय नहीं होती, बहुकेंद्रीय होती है, इसमें बहुत सारे केंद्रक होते हैं और केंद्रक भी किनारों पर उपस्थित होते हैं मुख्य रूप से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ऑप्शन नंबर डी गलत है और आपसे यही क्वेश्चन पूछा गया है, आपको गलत कथन का चयन करना था ऐच्छिक पेशियों से संबंधित। बताओ भैया, अगर आपको क्वेश्चन वास्तविकता में अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपके पास हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। अगर आप इसी तरीके से और भी Biology के बहुत सारे चैप्टर हैं जिनके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पढ़ना चाहते हो कॉन्सेप्ट के साथ में, तो मैं आपको बता दूं, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में भी बताया है, हो सकता है बताया या नहीं बताया, मैं भूल चुका हूँ, मेरा ध्यान नहीं था, मेरा पढ़ाई पर ध्यान था। एक बैच है जनशताब्दी_एक्सप्रेस बैच, जिसको मैंने 1 फरवरी को स्टार्ट किया था और उस बैच में मैंने आपको Biology के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवाए थे चैप्टर वाइज कॉन्सेप्ट के साथ में, जिस तरीके से चैप्टर मैं आपको करवा रहा हूँ ठीक उसी तरीके से। इस चैप्टर में मैं आपको छः चैप्टर करवा चुका, यानी कि इस बैच में जो जनशताब्दी_एक्सप्रेस बैच वाला बैच है इसमें मैं आपको छह चैप्टरों के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कंप्लीट करवा चुका। ह्यूमन डिसीज, मानव रोग, विटामिन्स, कोशिका वाला चैप्टर, उसके अलावा पाचन तंत्र, सर्कुलेटरी सिस्टम यानी कि रक्त परिसंचरण तंत्र वाला चैप्टर, और एक अंतःस्रावी तंत्र यानी कि एंडोक्राइन सिस्टम वाला चैप्टर। इन छह चैप्टरों के मैं आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कंप्लीट करवा चुका। अब हम भैया कंकाल तंत्र वाले चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो इस कंकाल तंत्र का जो प्लेलिस्ट में डालूंगा वो उसी बैच में डालूंगा भैया।
तो जितने भी सारे क्वेश्चन अगर आप सारे देख लेते हैं तो भैया आपको सबको पता लग जाएगा कि भैया हमारे एग्जाम में इस कौन से कौन से चैप्टर से कौन कौन से क्वेश्चन आए हैं। ठीक है, तो किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार की ओर। चले भैया, ओके। देखिए भैया, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर चार। अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार कहता है कि एक मानव शरीर में अनैच्छिक पेशियां कहाँ होती है? हाथ में, पैर में, गर्दन में या फिर दिल में। और ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी एनटीपीसी में पूछा गया है इकतीस तीन दो हजार सोलह को। बताइए, बता चुका। ऐच्छिक पेशियां कहाँ कहाँ होती है? हाथ, पैर, गर्दन, पीठ। अनैच्छिक पेशियां कहाँ कहाँ होती है? आहार नाल में होती है। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, जहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मूत्राशय में होती है, पित्ताशय में होती है, गर्भाशय में होती है, सीसन में, योनि में। और मैंने आपको क्या बताया था? और मैंने आपको पलिहा भी बताया था। तो इन सभी में अनैच्छिक पेशियां पाई जाती है। मैं आपको बता दूं, जो हृदय होता है इसमें भी जो पेशियां होती है वो अनैच्छिक पेशियां होती है। अनैच्छिक पेशियां ऐसी पेशी ऐसी पेशियां होती है जो हमारी अच्छे इच्छा के बगैर काम करती है। क्या हृदय में पाई जाने वाली जो पेशियां होती है क्या वो हमारी इच्छा से काम करती है? क्या नहीं करती भैया। तो दिल में पाई जाने वाली जो पेशी होती है वो भी एक अनैच्छिक पेशी होती है। जैसे कि मान लीजिए हमने चाहा अगर ये हमारी इच्छा से काम करती तो मैंने कहा कि भैया हृदय की जो पेशियां है, यानी कि हृदय में जो लगातार कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की प्रोसेस होती रहती है, शिथिलन और अनुशित संकुचन और शिथिलन की जो प्रोसेस होती रहती है, अगर मैं चाहता तो इन्हें रोक सकता था, क्योंकि अगर ये हमारी इच्छा से काम करती तो, लेकिन हमारी इच्छा से काम कर ही नहीं रही है तो कैसे रुकेगी। तो याद रखना है, दिल यानी कि हार्ट यानी कि हृदय के बारे में बात हो रही है। हृदय में जो पेशियां पाई जाती है वो अनैच्छिक पेशियां पाई जाती है। इतनी बात क्लियर है भैया? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच की ओर चले भैया। ओके, देखिए भैया, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की। क्वेश्चन नंबर पांच कहता है कि किन मांसपेशियों का किन मांसपेशियों को कंकाल पेशी कहा जाता है? का नहीं है, ये को है भैया। तो किन मांसपेशियों को कंकाल पेशी कहा जाता है? आपके ऑप्शंस है, ऑप्शन नंबर ए अनैच्छिक, ऑप्शन नंबर बी है हृदय पेशी, ऑप्शन नंबर सी है ऐच्छिक पेशी, ऑप्शन नंबर डी है कोई नहीं। ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया है सात बारह दो हजार अठारह को। तो मैंने आपको बताया कि जो ऐच्छिक पेशियां होती है, जो हमारी इच्छा से काम करती है, ये मुख्य रूप से हड्डियों से, अस्थियों से जुड़ी हुई होती है, इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है? कंकाल पेशी कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। जो मैंने आपको पढ़ाया उसी में से ही आपसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए, तो आप समझ सकते हो कि हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो कितना अच्छा है। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चले भैया, ओके। देखिए भैया, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर छह। क्वेश्चन नंबर छह कहता है कि धारीदार पेशियां होती है। आपके ऑप्शंस है, ऑप्शन नंबर ए एक नाभिक, ऑप्शन नंबर बी है द्विनाभिक, ऑप्शन नंबर सी है बहुनाभिक, ऑप्शन नंबर डी है अनाभिक।
बैटरी डिस्चार्ज होने वाली है भैया। और ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया है पाँच बारह दो हज़ार अट्ठारह को। देखिए धारीदार पेशियाँ ऐसी पेशियाँ होती है जो मुख्य रूप से आपकी हड्डियों से जुड़ी हुई होती है और हड्डियों से जुड़ी हुई पेशियों को कंकालीय पेशी भी कहा जाता है। कंकालीय पेशी ऐसी पेशी होती है जो हमारी इच्छा से काम करती है, इसे हम ऐच्छिक पेशियाँ भी कहते हैं और इसका अन्य नाम रेखित पेशियाँ भी होती है। तो रेखित पेशियाँ में अगर आप देखोगे तो इसमें भैया बहुत सारे केंद्रक होते हैं। मैंने आपको बताया भी था कि इसकी आकृति लंबी, बेलनाकार और बहुकेंद्रीय होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बहुकेंद्रीय। तो आज यहीं तक रखते हैं। फोन की बैटरी।